हे एवरीवन, सो ये वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं Hill Start Assist control, ये जो फीचर है ये काम कैसे करता है और इसके एडवांटेजेस क्या क्या है, और हम लोग ये भी समझ लेते हैं ये एंगेज कैसे होता है। सो बेसिकली सबसे पहले हम लोग इसका सिचुएशन समझ लेते हैं। जब भी आप गाड़ी कोई अप हिल सिनेरियो में ड्राइव कर रहे हो, कोई अप हिल टेरेन में या कोई चढ़ान पे या कोई इंक्लाइन सिचुएशन में आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हो और सिचुएशन ने डिमांड कर लिया कि आपको ब्रेक मारना पड़ा कोई पॉइंट पे, तो जो भी पॉइंट पे आप ब्रेक करेंगे Hill Start Assist control उस पॉइंट पे जब आप ब्रेक रिलीज करेंगे, मान लीजिए ट्रैफिक लगा था, आपने ब्रेक किया, अब ट्रैफिक हट गया तो आप ब्रेक रिलीज करके एक्सेलरेट करेंगे, तो Hill Start Assist control जब आप ब्रेक रिलीज करते हैं वो पॉइंट पे एक्टिवेट हो जाता है। और वो पॉइंट पे एक्टिवेट होने का मीनिंग ये है कि आपका ब्रेक पेडल रिलीज करने के बाद भी गाड़ी जो है वो ब्रेक को अपने एंगेज रखता है। अब मैन्युफैक्चरर टू मैन्युफैक्चरर ये टाइम अलग-अलग होता है। टोयोटा व्हीकल्स में हम लोग स्पेशली बात करें तो ये तीन सेकंड तक मैक्सिमम टोयोटा व्हीकल्स जो है वो ब्रेक को एंगेज करके रखता है। तो जब ब्रेक एंगेज रहता है तो इसमें होता क्या है हम लोग समझ लेते हैं। मान लीजिए ट्रैफिक सिनेरियो में आप, आप अपहिल जा रहे थे, पीछे एक ऑब्जेक्ट आ गया। अब जब पीछे एक ऑब्जेक्ट आ गया, आपने ब्रेक रिलीज किया, अगर Hill Start Assist control नहीं होता आपकी गाड़ी में तो चांसेस है कि गाड़ी आपका रोल बैक करेगा, फिर पिकअप लेगा। क्योंकि जब आप ब्रेक से एक्सेलरेटर पे जाते हो थोड़ा टाइम लगता है आपको भी आपके पैर को मूव करने के लिए। तो वो सिनेरियो में अगर पीछे कोई ऑब्जेक्ट है तो वहां पे डेंजर क्रिएट हो सकता है। बट क्योंकि Hill Start Assist control ने गाड़ी का ब्रेक को एंगेज रखा था, आपका गाड़ी वो ही पॉइंट से पिकअप ले लेगा, तुरंत आगे चले जाएगा जो पॉइंट पे आपने ब्रेक लगाया था। तो भले पीछे कोई ऑब्जेक्ट आ भी जाए, गाड़ी क्योंकि रोल बैक नहीं कर रहा है, आप बहुत कंफर्टेबली पिकअप ले लेंगे और सिनेरियो जो है वो बहुत safety के साथ आप क्लियर कर लेंगे। सो होप ये वीडियो क्लियर है। हम लोग ये भी समझ लेते हैं ये सिनेरियो अपहिल का जो हम लोग बात कर रहे हैं कहाँ कहाँ पे हमको मिलता है। आप मैक्सिमम टाइम देखेंगे आजकल ब्रिज पे जो फ्लाईओवर्स होते हैं उस पे भी अपहिल इंक्लाइन मिल जाता है और उसमें अगर ट्रैफिक हो तो गाड़ी आपका रोल बैक करता है। सिमिलरली आजकल मॉल्स में भी या तो बेसमेंट पार्किंग है या तो लेवल वन लेवल टू पे पार्किंग है, वहां पे भी आपको ऐसा इंक्लाइन मिल जाता है। या जो भी सिनेरियो में आपको इंक्लाइन मिल रहा है, Hill Start Assist control बहुत अच्छा फीचर है जो आपको हेल्प करता है और safety के साथ आप बिना पीछे रोल बैक किए पिकअप ले लेते हैं, जिसके वजह से पीछे जो हिट करने के चांसेस है वो बिल्कुल मिनिमाइज या खत्म हो जाते हैं। होप ये वीडियो आपको क्लियर है। कुछ भी डाउट अगर है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के इसे क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much.